बहुत ज्यादा थी ज्यादा हम नहीं उठा सके हिमत जवाब दे गई अब अश्लाम लीकुम दोस्तों कैसे आप सब ठीक हैं उमीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और खेरेस होंगे तो दोस्तों मौसम बहुत ही गरम है तो काफी भाई मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ रहे हैं कि भाई मुर्ग्यों को गर्मी से कैसे बचाया जाए उनकी जगा का टमपरिचर मेंटेन कैसे रखा जाए ताके मुर्गें एजी रह पाएं तो मैंने सोच है आज दोस्तों को थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे दूँ आज मैंने सोच है मुर्ग्यों के खाने में दोस्तों यह मट्टी जो सारी देख रहे हैं आप यह जो मट्टी है सारी में कि इस वाले डर्वे में दालूँगा बड़े वाले डर्वे में तो पहले भी मैंने इसके अंदर मट्टी डाली हुए थी लहकल क्यों उसके अभर के अज़िको और वहारreno में च्छोटा भाई तो मैने सोच है कि आज यार काम बहुत ज्यादा है तो साथ ही मिलके काम करेंगे क्योंकि एक बंदे से दोस्तों इतना ज्यादा मट्टी एक ही टाइम में नहीं उठाई साथ सकती क्योंकि मौसम बहुत गरा में दोस्तों बहुत ज्यादा पसीना आएगा बहुत ज्यादा गर्मी लगेगी और शैद गर्मी की वजाद से किसी की तबियत भी खराब हो सकती है तो दोस्तों काम पर लगते हैं हम दोनों यह मट्टी यह भाई मेरा अलग कर रहा है सारी ताके हम इस तासले में मट्टी को सेव कर सकें और उधर हम एक एक करके फिर उठाते कि आप उस डबे के अंदर मट्टी रखें और यह जो आप दोस्तों डबे देख रहे हैं यह मुर्गियां इसमें अंडे देती हैं तो अभी आप देख सकते हैं इसके अंदर अंडे पड़े हुए हैं तक्रीबन मैंने अभी देखा था थोड़ देर पहले यह पांच अंड यह मैं इस डबे के अंदर रख देता हूं और फिर बाकी बाद में काम करते हैं तो इससे क्या होगा दोस्तों के मुर्गियों को मैं इसके अंदर नहलाओंगा और चूजों को इसके अंदर मैं छोड़ दूँगा देखेंगे कि चूजे स्विम कर सकते हैं या नहीं कर सकते तो भी आज पता चल जाएगा कि क्या बत्कों की तरह मुर्गी या चूजे तैर सकते हैं या नहीं तैर सकते तो उसको भी आज देखेंगे पाकी यह देखें मैंने इधर यह स्विमिंग पूल रखती है तो चेक करेंगे बाद में फिलहाल यहां पर हम मट्टी डालेंगे चत बहुत कमजोर देख सकते हैं यह चत गिरना शुरू ओगी थी अभी मैंने 6 मुर्ग sacred भी नहीं बिचाई थी यह देखें यहां से चत गिरना शुरू टिंस वज्सान मैंने काम को रुकंण दिया था है भी इसको सारह डूप्रिट करारा है तो यह मैंने उठां यहां हो जाएगी तो एक करके दोस्तों यह पराथ हम इस डर्मे में डालेंगे तो काफी मुश्किल काम है गर्मी की वज़ाद से काफी मुश्किल हो जाएगी तो फिलहाल देख सकते हैं आप तो मेहनत वाला काम है मुर्गें है न उनके लिए तो कुछ करना पड़ेगा तो इस जर्बों में मट्टी लाजमी डालें और उसके ओपर श्रकाव किया करें टाइम लगेगा यहां पर तो मैं कैमेरे को यहां सेट कर लेता हूं अब मैं उठाता हूं मट्टी क्योंकि यार छोटा भाई ठक जाएगा तो अब मेरी बारी है काम करने की पई बारे यहां में चकत कर जाएगारा किया जाओा को तो में रहां भागा जया है तो.. तो इस तरह से दोस्तों यहां पर मैं सारी मठी डाल दूंगा तो यह डाल के फिर मिलते हैं तो दोस्तों इतना उठा सके हम यह मठी बहुत ज्यादा थी ज्यादा हमने उठा सके हिमत जवाब दे गई अब यह देख सकते हैं इसके अंदर मैंने इसके अंदर हमने इतना मठी डाल दी है तो इतना काफी है तो ये फिर मैं अबाद में उठाऊंगा ये बहुत ठक कुके हैं आप मेरी आरफ नहीं टेख सकते हैं तो काफी बाई मुझे किया हॉत कि आप मुझे के तो काफी बाई मुढ़ें को एक इसकी आपने हितियात करनी है आपने या शाम के टाम में नहलाना है मुर्गियों को या सुबा के टाम में नहलाना है आप तूटी के नीचे भी मुर्गी को रख सकते हैं चूजे को रख सकते हैं उससे सारा जिसे मुसका गिला हो जाता है लेकिन मेरे पास दोस्तों ये चीज़ मौझूद थी तो मैंने सोचा है आज क्यों ना आप दोस्तों को ये चीज़ शेयर कर दो तो जब तक दोस्तों ये पूल फुल होता है मैं जब तक ये मट्टी सीधी हम कर लें क्योंकि एक साथ इकटी हुई पड़ी है हुई बहुत महनत वाला काम था दोस्तों आज बहुत ज्यादा गर्मी एक तो गर्मी और साथ में अभी फुल हो रहा है अभी आधा भी नहीं हो आज यह टाइम लेगा थोड़ा सा तो दोस्तों माशला से अब यह जो तलाब है यह फुल हो गया है तो अब मैं चूजों को इसके अंदर छोड़ रहा हूं एक किसम का देखते हैं यह तैर सकते हैं यह नहीं तैर सकते हैं वैसे प्रवाव मैं कुछ को दोस्तों पहली दफ़या नहीं तो इस वजा आप से डर रहे हैं पाकी यह देखें लाज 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 तो दोस्तों इस तरह से मैं सारे मुर्गियां और सारे चूजे जो हैं मैं सब को मैं नहला दूँगा अगर पसंद है तो लाइक कर दीजेगा अभी छिड़काओ करना मैंने मट्टी के उपर बाद में मैं कर लूँगा अगर अभी मैं करूँगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो काफी भाई पिर कहते हैं कि यार आप वीडियो लंबी बना लेते हैं तो यह थी दोस् कोई भी मस्ला आप मुझे कमें कर सकते हैं उसको जवाब आपको लाजमीं दूँगा और हो सकेगा तो मैं उसको पर वीडियो भी बना दूँगा अपनी दूआ में याद रखेगा दोस्तों मिलेंगे कलेक्ट ने टॉपक साथ कलेक्ट ने वीडियो के साथ अभी के लिए आला हाफेश